जब भी कोई गुड्स या सर्विस इंटरनेशनल बॉर्डर को पार कर किसी और कंट्री में एंटर करता है और उस देश के लोगों को सर्व करता है तो उसे एक्सपोर्टिंग कहा जाता है। और जब भी कोई कंट्री export करता है तो अपने डोमेस्टिक गुड्स को इंटरनेशनल मार्केट में पहुंचा पाता है, जिसके चलते डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स का प्रॉफिट भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। export के चलते ही हमारे गुड्स को इंटरनेशनल मार्केट में पहचान मिल पाती है और इंटरनेशनल डिमांड के चलते लोकल प्रोडक्शन में भी इनोवेशन और इंक्रीमेंट आता है। export भारत जैसे देश के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम इतना राइस ग्रो करते हैं कि लोकली कंज्यूम करने के बाद, इमरजेंसी के लिए स्टोर करने के बाद भी इतना ज़्यादा राइस export करते हैं कि हम वर्ल्ड के नंबर वन राइस एक्सपोर्टर भी है। और अगर आप भी एक सक्सेसफुल एक्सपोर्टर बनना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना।
केंद्र सरकार ने प्याज पर लगने वाली मिनिमम export प्राइस यानी एमईपी को तत्काल प्रभाव से हटा लिया है।
No country has grown fast like China did, the US did.
सरकार ने बासमती चावल से मिनिमम export प्राइस हटाने का फैसला किया है।
Today we export something like $770 billion. Are we exporting enough? We're not exporting enough.
आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा export का पहला step which is product selection. आखिर वो कौन से तरीके और रिसोर्सेज हैं जिसका यूज करके आप एक 200-250% मार्जिन वाला प्रोडक्ट ढूंढ सकते हैं अपने export बिजनेस के लिए। export में ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जिसमें आप लोगों को बहुत ही आसानी से 200-250% का मार्जिन मिल जाता है, जैसे कि leather products, bamboo products, handicraft, organic products. जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे होंगे, ये एक पश्मीना शॉल है जो कि कश्मीर में बनता है। ये इंडिया में हज़ार रुपये का बिकता है एंड सेम प्रोडक्ट यूएस में छब्बीस dollar which is equal to बाईस सौ रुपये का बिकता है। ये फार्मली के मखाने जो इंडिया में दो सौ रुपये के बिकते हैं, ये यूएसए में आपका ग्यारह सौ रुपये का बिकता है, यानी 500% का मार्जिन। और ये तो वो है कि इंडिया में आप लोगों को रिटेल में बिक रहा है, अगर आप होलसेल में खरीदेंगे तो आप लोगों को और ज़्यादा सस्ता पड़ेगा। ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जो आप लोग बहुत ही इजीली ढूंढ सकते हैं अपने export बिजनेस के लिए। वहीं दूसरी तरफ आते हैं ऐसे प्रोडक्ट जिनमें मार्जिन कम होता है बट आप लोगों को वॉल्यूम बहुत ज़्यादा मिल जाता है। फॉर एग्जाम्पल राइस, इसमें 2-3% का मार्जिन होता है बट आप लोगों को जो export ऑर्डर मिलता है वो बहुत आसानी से 10, 20, 30 कंटेनर का मिल जाता है, यानी इसमें मार्जिन कम होता है बट आप लोगों को वॉल्यूम बहुत ज़्यादा मिल जाता है और एक कंटेनर बहुत ही आसानी से 12-13 लाख में स्टार्ट हो जाता है। एंड ये राइस, गेहूं, पल्सेस, मसाले, ये कमोडिटी की कैटेगरी में आती है और कमोडिटी में आप लोगों का प्रॉफिट कम बट वॉल्यूम बहुत ज़्यादा होता है export में। फिनिश प्रोडक्ट्स में हमेशा ही मार्जिन ज़्यादा होता है बट आप लोगों को वॉल्यूम कहीं ना कहीं कम मिलता है। अब बात करते हैं कि आप लोगों को कौन सा प्रोडक्ट export करना है। आप लोगों को बहुत ही स्ट्रेटेजिकली प्रोडक्ट को सिलेक्ट करना चाहिए और जो भी प्रोडक्ट आप सिलेक्ट करें उसके बारे में आप लोगों को ए टू जेड नॉलेज होनी चाहिए, ताकि जैसे ही किसी इंटरनेशनल बायर का क्वेरी आए तो आप तुरंत उसको सारी क्वेरी रिजॉल्व कर दें, क्योंकि इंटरनेशनल ट्रेड में बायर को बहुत आसानी से पता लग जाता है कि सामने वाले बंदे को प्रोडक्ट की कितनी नॉलेज है और export बिजनेस के बारे में कितना पता है। सक्सेसफुल export प्रोडक्ट ढूंढने के लिए आप लोगों को ये कुछ पॉइंट है जिसका ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। सबसे पहला पॉइंट है टेक गवर्नमेंट हेल्प। कोई भी प्रोडक्ट सिलेक्ट करने से पहले आप गवर्नमेंट की वेबसाइट, बहुत सारी गवर्नमेंट के पोर्टल्स है जैसे कि Niryat dot G O V dot in, commerce ministry of India, trade connect, O D O P, M O F P I, इन सब पोर्टल्स का यूज़ कर सकते हैं और देख सकते हैं कि इंडिया आखिर कौन से प्रोडक्ट कौन सी कंट्री में export कर रहा है। सेकंड पॉइंट है इन्वेस्टमेंट। अगर आप लोग शुरुआत में इन्वेस्टमेंट ज़्यादा लगा सकते हैं तो आप लोगों को कमोडिटी export करना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे वॉल्यूम बहुत ज़्यादा होता है और इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा होता है। अगर आप लोग इन्वेस्टमेंट कम रखना चाहते हैं तो आप लोगों को फिनिश गुड्स की तरफ जाना चाहिए, वहाँ पे आप लोगों को कम क्वांटिटी और इन्वेस्टमेंट कम लगेगी बट आप लोगों को प्रॉफिट मार्जिन बहुत ज़्यादा मिलेगा।
तीसरा है रिस्क। रिस्क भी अगर आप लोगों को कम रखना है तो आप लोगों को फिनिश गुड्स ही export करना चाहिए। अगर आप लोगों का रिस्क कैपेसिटी ज़्यादा है तो आप लोग कमोडिटी export कर सकते हैं, जहाँ पर आप लोगों को 30-40 कंटेनर का ऑर्डर एक बार में मिल जाता है और रिस्क भी कहीं ना कहीं उसमें ज़्यादा होता है। कोई भी प्रोडक्ट सेलेक्ट करने से पहले आप लोगों का उसका डिमांड और फ्यूचर डिमांड भी प्रेडिक्ट करना आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके लिए आप लोग इंडिया का गवर्नमेंट पोर्टल्स का यूज़ कर सकते हैं। गवर्नमेंट ने रिसेंटली बहुत सारे पोर्टल शुरू किए हैं जिसका यूज़ करके आप लोगों को मार्केट इनसाइट, कौन से प्रोडक्ट कौन से डिस्ट्रिक्ट से export हो रहे हैं, कौन सी कंट्री में export हो रहे हैं, कौन import कर रहा है, सारी चीज़ें बहुत ही डिटेल लेवल पे मिल जाती हैं। For example O D O P, M O F P I, Trade Connect, Ministry of Commerce, Niryat dot G O V dot in, इन सारे पोर्टल्स का यूज़ करके आप बहुत ही आसानी से पता कर सकते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट कौन सी कंट्री में export हो रहा है और इसकी फ्यूचर में क्या डिमांड रहने वाली है। फिफ्थ पॉइंट है competitiveness and India specific product. शुरुआत में आप लोगों को export के लिए ऐसा प्रोडक्ट चूज करना चाहिए जो कि इंडिया स्पेसिफिक हो और बहुत ही आसानी से आप लोगों का चाइना, वियतनाम एंड दूसरी एशियन कंट्रीज को कॉपी ना कर पाए, जैसे कि Indian handicraft, Indian bamboo products, Indian food products, Indian gems and jewellery. ये सारे प्रोडक्ट्स इंडिया स्पेसिफिक हैं और इनमें एक पर्सनल टच होता है और इन चीज़ों को बहुत ही आसानी से चाइना और वियतनाम की फैक्ट्रीज में नहीं बनाया जा सकता। पॉइंट है ट्रेड एग्रीमेंट। प्रोडक्ट सेलेक्ट करने से पहले आप लोगों को ट्रेड एग्रीमेंट के बारे में भी पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ट्रेड एग्रीमेंट होता है कि हम किसी दूसरे देश के साथ एग्रीमेंट करते हैं कि हमारे देश से अगर कोई प्रोडक्ट वहाँ पे import होता है तो उनको import ड्यूटी कम देनी पड़ेगी। सिमिलरली अगर इंडिया में कोई प्रोडक्ट वहाँ से import होता है तो इंडिया में कम import ड्यूटी देनी पड़ेगी। तो इसीलिए प्रोडक्ट सिलेक्ट करने से पहले आप लोगों को ट्रेड एग्रीमेंट पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कौन-कौन से प्रोडक्ट इस ट्रेड एग्रीमेंट में कवर है। फॉर एग्जांपल यूएई के साथ हमारा ट्रेड एग्रीमेंट है, ऑस्ट्रेलिया के साथ हमारा ट्रेड एग्रीमेंट है। ऑस्ट्रेलिया ट्रेड एग्रीमेंट के अंदर इंडिया से बहुत ज़्यादा डेयरी प्रोडक्ट्स import करता है एंड यूएई में आप लोगों को पता ही है कि वेजिटेबल एंड स्पाइसेस बहुत ज़्यादा export होते हैं। तो उन लोगों को जब वो इंडिया से import करते हैं तो उन लोगों को बहुत ज़्यादा कम कस्टम्स ड्यूटी देनी पड़ती है उनकी कंट्री में। सेवेंथ एंड लास्ट पॉइंट है transportability and avoid DG goods. शुरुआत में आप लोगों को ऐसा प्रोडक्ट export के लिए चूज करना चाहिए जिसको ट्रांसपोर्ट करना बहुत ज़्यादा ईजी हो और वो डेंजरस कैटेगरी गुड्स में ना आए। डेंजरस कैटेगरी गुड्स होते हैं जैसे कि केमिकल, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स। इन प्रोडक्ट्स को export करने के लिए एक तो आप लोगों को लाइसेंसेस बहुत ज़्यादा चाहिए, टेस्टिंग बहुत ज़्यादा चाहिए, डॉक्यूमेंटेशन एंड कंप्लाइंस बहुत ज़्यादा चाहिए और साथ साथ इन्वेस्टमेंट भी बहुत ज़्यादा चाहिए होती है इन प्रोडक्ट्स को export करने के लिए। तो शुरुआत में डेंजरस गुड्स और डिफिकल्ट ट्रांसपोर्ट वाले गुड्स को अवॉइड करें। आई होप कि ये वीडियो देखने के बाद आप लोगों को क्लैरिटी एंड रिसोर्सेज के बारे में पता लग गया होगा कि किस तरीके से आप एक 200-250% मार्जिन वाला प्रोडक्ट सिलेक्ट कर सकते हैं और अपने बिजनेस को सक्सेसफुली इंडिया में स्टार्ट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये इस export सीरीज का पहला वीडियो है। इस तरह के बहुत सारे वीडियोज आगे आने वाले हैं जहाँ पे मैं सारी चीज़ें कवर करने वाला हूँ। मार्केट रिसर्च, बायर कैसे मिलना है, कोटेशन कैसे देनी है, सारी टॉपिक्स इस सीरीज में कवर होंगी। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।